नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जब प्रेगनेंसी किसी भी महिला या पुरुष को, जिनसे भी मैं बात करती हूँ या जितने भी मुझे कमेंट आते हैं, उनमें सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है कि मैम मुझे इतने सालों से या इतने महीनों से ट्राई करते हुए वक्त हो गया है लेकिन कंसीव नहीं हो रहा है, तो कोई ऐसा उपाय बताइए, कोई ऐसा एक तरीका बताइए जिसको हम अपना करके जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव कर लें। और आप भी जितने भी लोग वीडियो देख रहे होंगे यही चाहती होंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहली और ज़रूरी बात यह है कि हर एक महिला की बॉडी टाइप अलग-अलग होती है। अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो चाहे महिला हो या पुरुष हो, कोई भी अगर थोड़ी सी भी कमी होती है, स्पर्म में पाई जाती है या फिर एक के संबंधित होती है, तो प्रेगनेंसी कंसीव करने में दिक्कत आती है। लेकिन एक ही टिप हर किसी कपल पे सूट हो जाए, फिट हो जाए, ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं होता है। आज के इस वीडियो में टॉप फाइव ऐसे टिप्स मैं बताने वाली हूँ जो मैक्सिमम 99% कपल्स ट्राई करते हुए ये सारे टिप्स को फॉलो करके कंसीव कर लेते हैं और आप भी कर सकते हैं विद इन अ वन मंथ के अंदर। दूसरी बात फ्रेंड्स, महिला पुरुष दोनों का ही स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है, तभी गर्भ रुकता है, क्योंकि जितना ज़रूरी स्पर्म है उतनी ही ज़रूरी एग की क्वालिटी भी है। तो महिला पुरुष यानी पति पत्नी दोनों के लिए ही ये टिप मैं आपके साथ साझा करूंगी, जो कि आपको प्रतिदिन इन टिप्स को फॉलो करना ही है। इससे बहुत बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे, बहुत जल्दी गर्भधारण हो जाएगा। लेकिन टिप्स को शेयर करूं उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि आप पहली बार चैनल पे आए तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, पास में बने हुए बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे वीडियो की जानकारी सभी आपको प्रतिदिन प्राप्त होती रहे। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला काम ये करना है कि आपको अनार या चुकंदर का रस डेली ही लेना है। कितना? एक बाउल के अकॉर्डिंग अगर आप खाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक कटोरी के अकॉर्डिंग इस्तेमाल करिए, और पीने में जूस इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक गिलास जूस डेली लेना है। अनार और चुकंदर, अगर जिनको अनार पसंद है तो वो अनार का जूस लीजिए, जिनको चुकंदर का पसंद है वो चुकंदर का लीजिए, जिसे बीट रूट कहा जाता है और पोमग्रेनेट कहा जाता है। आप दोनों में से एक विकल्प चुन करके डेली इस एक रूटीन को फॉलो करिए। सुबह उठने के बाद, ब्रेकफास्ट के बाद आप चाहें तो इन चीज़ों का सेवन कर लीजिए। इसमें बहुत अधिक फाइबर होता है, आयरन होता है, फॉलेट भी होता है, जो बहुत ज़रूरी है महिला के लिए या फिर पुरुष के लिए अंडे और स्पर्म की क्वालिटी को ठीक करने के लिए। दूसरी बात का ध्यान रखिए फ्रेंड्स कि महिलाओं को स्पेशली एक काम करना है, फर्टिलिटी मसाज। फर्टिलिटी मसाज से फ्रेंड्स आपके गर्भ में खून का संचार बढ़ जाता है, बंद गर्भ नलिकाएं खुल जाती हैं, जिसके कारण प्रेगनेंसी कंसीव होने के बहुत ज़्यादा चांस बनते हैं और आपके अंडे की क्वालिटी अच्छी और बेहतर हो जाती है।
तीसरी बात का ध्यान रखिए कि आपको डेली अखरोट का सेवन करना है। अखरोट के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, जो स्पर्म की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए अगर उसकी क्वालिटी में थोड़ी भी कमी रह गई है तो उसके लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। और ये पति पत्नी दोनों को ही 20 ग्राम के अकॉर्डिंग डेली ही लेना है, यानी पति को भी 20 ग्राम और पत्नी को भी 20 ग्राम खिला देना है। आपको इससे बहुत जल्दी फ़ायदा मिलेगा विद इन अ वन मंथ के अंदर। चौथा काम ये करिए फ्रेंड्स कि आप जब प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं, प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही हैं, तो अपनी ओवुलेशन का पता करना बहुत ज़रूरी है और ये आप अपने बॉडी टेम्परेचर से, चार्टिंग से पता कर सकते हैं। बॉडी टेम्परेचर चार्टिंग कैसे करनी है तो इसका चार्ट बनाना है फ्रेंड्स, और उसके लिए सुबह आपको अपना बॉडी का टेम्परेचर थर्मामीटर से नोट डाउन करना है और ये आपको कंटिन्यू करना है फ्रेंड्स लगभग चौदह दिनों तक। महिलाओं के लिए स्पेशली टिप है, थर्मामीटर आप रात को रख करके अपने पास में सोइए, सुबह उठने के बाद बिना कुछ किए हुए सबसे पहले अपना बॉडी का टेम्परेचर नोट डाउन करिए, क्योंकि ओवुलेशन के दौरान हाफ डिग्री फ़ारेनहाइट या वन डिग्री फ़ारेनहाइट तक आपकी बॉडी का टेम्परेचर तापमान बढ़ा रहता है, तो उससे आपको पता लग जाएगा कि हाँ डेली नोट किया तो चौदहवें पाँच पंद्रहवें दिन आपको आपकी बॉडी का टेम्परेचर जो है बढ़ा हुआ दिखाई देने लगेगा। एक और बहुत महत्वपूर्ण सुझाव है कि फ्रेंड्स जब प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं तो leg up the wall exercise बहुत बेहतर होता है। Leg up the wall exercise करने के वजह से बहुत सारी महिलाएं गर्भधारण कर लेती हैं। Leg up the wall exercise एक ऐसी एक्सरसाइज है जो आफ्टर रिलेशनशिप भी कर सकती हैं और लगभग आपको जब पीरियड एंड हो जाता है तो उससे लेकर के ओवुलेशन तक कर सकती हैं और इम्प्लांटेशन में भी कर सकती हैं, यानी leg up the wall exercise से आपको और बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। तो ये भी आप ज़रूर करिए डेली, पाँच मिनट पंद्रह मिनट आपकी जितनी कैपेसिटी उतनी देर करिए। दूसरी बात का ध्यान रखिए फ्रेंड्स कि कुछ ऐसी जड़ी बूटियां होती हैं जो स्वास्थ्य वर्धक होती हैं और स्पेशली जब आप बच्चा चाहती हैं तब, तो महिलाओं के लिए सबसे बेस्ट सबसे बढ़िया जो जड़ी बूटी होती है वो होती है आपके लिए शतावरी का पाउडर। शतावरी का पाउडर पूरे गर्भाशय की मजबूती के लिए, उसके फंक्शन के लिए बहुत बेहतरीन माना जाता है। तो इसे आप आधा चम्मच रात में पानी में घोल करके पी सकती हैं इसके पाउडर को। और इसी के विपरीत पुरुषों की बात करें तो अश्वगंधा उनके लिए बहुत बेस्ट रिजल्ट देता है।
अश्वगंधा।
पुरुषों के लिए the best herb है, यानी जड़ी बूटी है जो उनके स्पर्म की क्वालिटी को बहुत बढ़िया कर देता है। और साथ ही साथ लास्ट में आपको सन बाथ लेना बहुत ज़रूरी है। विटामिन डी की डिफिशियंसी से भी बहुत बार गर्भधारण नहीं हो पाता है और ये रिसर्च बेस्ड है। तो आप कोशिश करिए कि सुबह की गुनगुनी धूप या शाम की आपको 15 मिनट तक ज़रूर लेना चाहिए। आधे घंटे या जितना सफिशिएंट टाइम आप दे सकते हैं सन बाथ को वो ज़रूर लीजिए, क्योंकि भाग दौड़ वाली जीवन शैली में हम सन बाथ यानी सन का जो एक्सपोजर होता है वो लेना भूल जाते हैं। और विटामिन डी ऑलवेज आपको सन से ही प्राप्त होती है, सन रे से ही प्राप्त होती है। इसके लिए कोई मेडिकेशन प्रॉपर नहीं होता है। जितना ज़्यादा हो सके आप सनलाइट लीजिए, विटामिन डी नेचुरली बॉडी जब प्रोड्यूस करेगा तो आपके हार्मोन्स बेहतर होंगे, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स बहुत अच्छे से काम करने लगेंगे। तो I really hope friends कि ये सारे ही टिप्स आप ज़रूर फॉलो करेंगे, इससे बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। काफ़ी सारी कपल्स को जो है बहुत जल्दी कंसीव हुआ है तो आपको भी ज़रूर हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। इसी वीडियो के साथ लेती हूँ इजाज़त, नेक्स्ट टाइम फिर से मिलूंगी नए वीडियो में और एक बहुत बेहतरीन आपके लिए टिप लेकर। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो फ्रेंड्स अपना पूरा ध्यान रखिए। Take care and thank.